नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष और एडिशनल जानकारी। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि हाथों पर, हथेलियों पर एम का निशान जो बनता है, क्यों बनता है, M के निशान का मतलब क्या है, एम यदि किसी के भी स्त्री या पुरुष के हाथ में यदि बनता है तो उसका फायदा क्या है, एम का निशान यदि हाथ पर आ जाता है तो उससे व्यक्ति के लिए शुभ संकेत हैं अथवा अशुभ संकेत हैं।
Preview.
इन तमाम जानकारियों को आज जानेंगे हम इस वीडियो के माध्यम से और जानेंगे कि एम का क्या राज है।
This is preview.
मित्रों, आइए सबसे पहले जानते हैं कि एम का ये जो निशान है, एम जो बनता है वो किस कारणवश बनता है, कैसे hath me M बन जाता है, इस पर पहले नजर डालते हैं और फिर जानेंगे कि एम जिनके हाथ में बन जाता है उनके लिए क्या शुभ संकेत हैं, क्या अशुभ संकेत हैं, क्या एम होने से व्यक्ति एक सफल व्यक्ति बनता है या फिर और भी कोई शुभ संकेत अशुभ संकेत आपको मिलेंगे।
This is preview.
आइए जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले ये जानिए कि हाथ पर, चाहे वो लेफ्ट हैंड हो या फिर राइट हैंड हो, स्त्री का हो या पुरुष का हो, आप सबसे पहले ये जान लीजिए कि ये एम का निशान पुरुषों के राइट हैंड की हथेली पर विशेष महत्व देता है, विशेष फल देता है और स्त्रियों के लेफ्ट हैंड पर विशेष फल देता है। आप ये जान लीजिए। लेकिन जो स्त्री और पुरुष जिस हाथ से ज्यादा काम करते हैं, जैसे कोई लेफ्ट hand ही होता है तो कोई राइट हैंड से ही काम करता है, तो उनका उसी हाथ पर यदि एम बना हो तो ज्यादा बेहतर फल देगा।
This is preview.
दोस्तों, एम बनता है हथेली पर जो ये आयु रेखा होती है, लाइफ लाइन, इसे मिला करके, उसके बाद में जो मस्तिष्क रेखा जो बीच में बीच में आती है, ये मस्तिष्क रेखा को मिला करके, और उसके बाद जो है हृदय रेखा, ये तीन रेखा और चौथी रेखा, इन तीनों रेखाओं को काटते हुए जब यहां से या यहीं से भाग्य रेखा जब शनि पर्वत की ओर जाती है तो इन चार रेखाओं के द्वारा जो है एम का साइन जो है तैयार होता है।
Preview.
जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एम का निशान व्यक्ति के लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि जिनके हाथ पर भी ये एम का निशान बन गया है उनके लिए ये एक शुभ संकेत है। बहुत ही शुभ होता है एम जिनके हाथ पर होता है।
This is preview.
लेकिन शुभता है क्या इसकी, इसके बारे में आपको डिटेल्स में बता रहा हूं। दोस्तों, एम अधिकतर जब आप देखेंगे सफल व्यापारी या फिर सफल किसी भी फील्ड में कोई व्यक्ति बहुत अच्छी सफलता पर यदि पहुंचता है तो उसके हाथ में निश्चित रूप से ये एम का निशान साफ साफ दिखाई देता है। यानी कि हर एक सफल होने वाले व्यक्ति पर, चाहे वो किस कारोबारी हो, चाहे वो एक्टर हो या कुछ भी काम हो, जिस भी, चाहे वो बिजनेसमैन हो, वो अपने फील्ड में, अपने कारोबार में शिखर पर, बुलंदियों पर पहुंचता है जिनके हाथ में एम का निशान बन जाता है।
This is preview.
तो इसीलिए जितने भी सफल व्यक्ति दुनिया में होते हैं वो उन सभी सफल व्यक्तियों के हाथ में M का निशान पाया जाता है।
To license this track or your vocal or media project, please visit w w w dot m i s music dot com.
इसका कारण यह भी है दोस्तों कि एम का जो शुभ संकेत मिल रहा है, जो शुभता है वो मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन जो शुभता है वो किस कारणवश बनती है, क्योंकि यहां पर हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा और भाग्य रेखा और जीवन रेखा, ये चारों का जब समानतम, चारों जब एक साथ मिलती हैं तो सभी का आनंद और सभी का फल जीवन में पूर्ण रूप से मिलता है। जैसे कि जीवन रेखा तो एक लंबी, सुदृढ़ और अच्छी आयु प्राप्त होती है। उसी के साथ में मस्तिष्क रेखा, यानी कि ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान, भाग्यशाली और तीव्र बुद्धि का होता है। तीसरा हृदय रेखा, हृदय को, अपने हृदय को यानी कि अपने मन को, अपने दिल को किस प्रकार से कहाँ लगाना चाहिए और उसके लगाने से कहाँ फायदा होगा, कहाँ नुकसान होगा, कहाँ हृदय की बात रखनी चाहिए, कहाँ बुद्धि की बात रखनी चाहिए, वहां पर व्यक्ति अपने हृदय को उस तरीके से इस्तेमाल में लेता है। और फिर चौथी बात है भाग्य रेखा। जब ये तीनों चीजें अच्छी होती है तो ऐसे व्यक्ति का भाग्य भी जब अच्छी तरीके से भाग्य रेखा इन तीनों रेखाओं को छूते हुए जब निकलती है तो दोस्तों यहां पर एक अच्छे भाग्य का भी निर्माण होता है। इसीलिए इन चारों रेखाओं का अच्छा अच्छा शुभ फल प्राप्त होता है ऐसे व्यक्तियों को। तो किस प्रकार से ये रेखाएं एम जो बनता है, ये एम का निशान जब बन जाता है जिन व्यक्तियों के हाथ में स्पष्ट रूप से, तो उनको क्या-क्या फल मिलते हैं। हालांकि मैं आपको बताना चाहूंगा जिनके हाथ में एम बनता है दोस्तों, वो तो अगर उनके स्वभाव से देखा जाए तो ऐसे व्यक्ति बड़े मीठे और मधुरभाषी होते हैं, यानी कि बहुत मीठा बोलने वाले होते हैं, तमीज से बोलने वाले होते हैं, एजुकेटेड पर्सन होते हैं, विद्या और बुद्धि इनके अंदर बहुत अच्छी होती है, शीलता होती है और लगभग क्रोध तो ना के बराबर भी हो, होता है। अगर क्रोध होता है तो वो भी एक दिखाने के लिए होता है। ऐसे व्यक्ति स्वभाव से बड़े अच्छे होते हैं। साथ ही में दोस्तों ऐसे व्यक्ति हृदय से, जो उनका हृदय है, प्रेम है, ऐसे व्यक्ति हर किसी से अच्छा प्रेम करने वाले, सहानुभूति देने वाले, हेल्प करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। और लेकिन अपने स्वभाव से, अपने लिए, अपने शरीर से थोड़ा सा आलसी होते हैं।
This is preview.
तो आलस और प्रमाद के कारण आ, कई व्यक्तियों का अपने जीवन में कई चीज़ों को लेकर के थोड़ी हानि भी देखनी पड़ सकती है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों को आलस नहीं करना चाहिए। तो आलसी भी ऐसे व्यक्ति होते हैं। जल्दी अपने मन पर एकाग्रता नहीं पा सकते, अपने मन को या अपने ध्यान को थोड़ा एकाग्र करने में इन्हें कठिनाई होती है और यदि एकाग्र कर लिया तो तब कहने की बात ही क्या है। दोस्तों आलसपन ज्यादा होने के कारण कहीं सफलता में परेशानी भी ऐसे व्यक्तियों को देखनी पड़ती है। लेकिन जब काम में लगते हैं ऐसे व्यक्ति तो दिन और रात को नहीं देखते हैं। पहले तो काम में लगना इनके लिए थोड़ा कठिन होता है, लेकिन जब ये काम पर लगते हैं तो फिर दिन और रात एक जैसी ही कर देते हैं। किसी भी कामयाबी का इंतजार करना, जिसे कि धैर्य कहते हैं, धैर्य रखना इन लोगों के लिए थोड़ा कठिन होता है। किसी भी काम को ये करते हैं तो चाहते हैं कि हमें जल्दी से इसका फल प्राप्त हो, इसीलिए थोड़ा धैर्य की कमी इनके अंदर होती है। किसी जैसे कि बार बार कोशिश करने पर ऐसे व्यक्तियों को अक्सर सफलता प्राप्त होती है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति एक बहुत हाई लेवल पर जाते हैं, बहुत सफल होते हैं, इनकी सफलता की मिसाल लोग देते हैं।
This is preview.
लेकिन ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में स्टार्टिंग टाइम में, शुरुआती समय में बहुत ज्यादा विफल होते हैं। इसलिए जिनके हाथ में एम है उन्हें एक बात समझ लेनी चाहिए कि उन्हें जो है बहुत ही सोच समझ करके अपने कार्य पूर्ण करने चाहिए और बार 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 प्रयास करते रहना चाहिए, क्योंकि एक दो तीन या चार प्रयास आपके लिए कम है।
This is preview.
तो जितने अधिक प्रयास यदि आप सफलता पाने के लिए करेंगे उतने ही आप बहुत हाई लेवल पर पहुंच पाएंगे। ज्यादातर ऐसे व्यक्ति ज्यादा मिलनसार नहीं होते, लेकिन लोगों के लिए, समाज के लिए, हर एक व्यक्ति के लिए कुछ ना कुछ करना चाहते हैं और करते रहते हैं पूरी तरीके से।
This is preview.
एक जगह पर इन्हें टिकना पसंद नहीं होता है। ऐसे व्यक्ति एक से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी, चौथी जगह जो है भ्रमण करते रहते हैं और अपने कामों के लिए फालतू में कभी भ्रमण नहीं करते, फालतू में कभी किसी के पास नहीं बैठते हैं।
To license this track for your video or media project, please visit w w w dot m i k s music dot com.
अकारणवश किसी से लंबी बातें या लंबा समय स्पेंड करना इन्हें पसंद नहीं होता है। इसीलिए जो कुछ भी ये करते हैं तो एक अच्छे कार्य के लिए और कुछ प्रगति के लिए, चाहे अपनी प्रगति हो दूसरे की प्रगति हो, उसके लिए कार्यरत रहते हैं।
आकर्षण के केंद्र बहुत होते हैं, लोग इन पर बहुत आकर्षित होते हैं, लेकिन ये हर किसी पर आकर्षित होने वाले व्यक्ति नहीं होते। परंतु फिर भी ऐसे व्यक्ति जो अपने जीवन में धनवान होते हैं। धनवान इसी कारण हो, बस होते हैं क्योंकि जिनके हाथ में एम बना है वो व्यक्ति यदि बार बार यदि कोशिश करते रहेंगे, यदि एक या दो बार से सफलता नहीं मिलती तो जब सफलता मिलती है तो फिर बहुत हाई लेवल की, हाईएस्ट लेवल पर ये जाकर के पहुंचते हैं। अधिकतर ऐसे व्यक्तियों को आधी उम्र का मतलब पैंतीस चालीस वर्ष के बाद, उम्र के बाद ही इनको सफलता देखने को मिलती है और बहुत ही सफल अपने जीवन में होते हैं। धन हो, धन के बारे में, व्यापार के बारे में, स्त्री के बारे में, मित्र के बारे में और अपने घर वालों के बारे में और सफलता और सम्मान, इन सारी चीज़ों के बारे में ये हमेशा चिंतित रहते हैं, सोचते रहते हैं कि कैसे सम्मान मिलेगा, कैसे स्त्री का क्या हाल है, और इन सारी चीज़ों के बारे में ये निरंतर सोचते रहते हैं और काफ़ी धन के मामले में काफ़ी चिंतित, चिंता इन्हें बनी रहती है हर समय। धन और धन को ये बहुत अच्छे तरीके से खर्च करने वाले होते हैं। ये धन को बिल्कुल भी फिजूल खर्ची नहीं करते हैं और यदि धन को लगाते हैं तो उसे इन्वेस्टमेंट समझ करके, जिससे कुछ जीवन में लाभ हो, उस तरह की बातों को लेकर के ये चिंतित रहते हैं और उस तरीके से अपने धन को व्यय करते हैं। पैतृक संपत्ति ऐसे व्यक्तियों को बहुत अच्छे तरीके से मिलती है, यानी कि माता पिता, दादा परदादा या जो भी पितृ हैं या पैतृक व्यक्ति हैं, उन सबसे जो धन है, मकान है, पैसा है, जमीन है, वो इन्हें जो है विरासत में मिल जाती है। लेकिन ऐसे व्यक्ति यदि आलसी हों तो फिर वो खर्चीले बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। जो व्यक्ति एम वाले आलसी नहीं होंगे तो वो अपने धन को भी बहुत सोच, हालांकि किसी की हेल्प के लिए वो खूब सारा धन खर्च कर सकते हैं, लेकिन फिजूल में नहीं खर्च करेंगे। संसार में जितने भी व्यक्ति, मैं पुनः आपसे कहूंगा, संसार में जिन भी व्यक्तियों के हाथ में एम हो वो सभी व्यक्ति जो है बहुत ज्यादा सफल व्यक्ति होते हैं।
This is
लेकिन इनके शुरुआती समय में अगर आपके हाथ में भी यदि एम है, आप स्त्री हैं या पुरुष हैं, जो भी हैं, तो आपके हाथ में बना एम आपको जरूर सफलताओं के शिखर पर पहुंचाएगा। ये इस एम का प्रभाव है। लेकिन ऐसे एम वाले जो हैं हटी किस्म के भी होते हैं, जल्दी से हृदय लगा लेते हैं किसी के साथ में, लेकिन जब कभी अगर इनको हट आ जाए,
This is preview.
यानी कि किसी बात पर अगर इन्हें हट करने की अगर इनकी आदत आ गई, तो जिस चीज से भी ये हट करते हैं उसे फिर वापस अपने जिंदगी में आने नहीं देते, चाहे वो कोई बात हो, कोई व्यक्ति हो या कुछ भी काम। तो ऐसे एम वाले व्यक्ति जो है निश्चित रूप से अपने जीवन में सफल होते हैं और सफल व्यक्तियों के हाथ में ही, कर्मठ व्यक्तियों के हाथ में ही, जो हमेशा कर्म करने में विश्वास करते हैं, भगवान, गॉड, उनकी आस्था बहुत ज्यादा इनके अंदर होती है, लेकिन अपने सफलता का राज इन्हें अपने कर्म और अपनी कर्मठता ही लगती है।
This is preview.
तो ऐसे आप हैं, यदि आपके हाथ में एम है तो आप एक बहुत सोच समझकर कार्य और सफलता पाने वाले इंसान हैं। इसलिए उन सभी इंसानों में जो सफल हो चुके हैं या सफल होंगे या सफल हो रहे हैं, उनमें से एक आप भी हैं।
This is preview.
अधिक जानकारी के लिए अपने हैंडलाइंस को रीडिंग करवाने के लिए या कुंडली विश्लेषण के लिए आप हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके अपने लिए अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। उसके लिए एक छोटी सी फीस लगती है, वो आपको पे करनी होगी। और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा।